प्रिय छात्रों नमस्कार। Ncert गणित कक्षा दसवीं में आपका स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली 8.1 का प्रश्न क्रमांक 8 हल करेंगे। तो आइए सबसे पहले प्रश्न पढ़ लेते हैं। इसमें दिया गया है, यदि तीन कॉट ए बराबर चार हो तो जांच कीजिए कि वन माइनस टेन वर्ग ए बटे वन प्लस टेन वर्ग ए बराबर कॉस वर्ग ए माइनस साइन वर्ग ए है या नहीं। तो ये दोनों बराबर हैं कि नहीं, ये हमें प्रूव करना है यदि तीन कॉट ए बराबर चार हो। तो चलिए सबसे पहले तो जो हमें दिया गया है हम उसी को लिख लेते हैं। हमें दिया गया है तीन कॉट ए बराबर चार, तो ये हमें दिया गया है। तो यहाँ पर हम कॉट ए का मान निकाल सकते हैं, ये तीन जो है इसको बटे में पहुँचा के, तो कॉट ए बराबर चार, ये गुणा वाली संख्या बटे में आ जाएगी, यानी कि तीन जो है ये गुणा में है तो ये बटे में, तो चार बटे तीन, ये कॉट ए बराबर चार बटे तीन आपको मिल जाएगा। इसके साथ यदि हम बात करें कॉट ए के फॉर्मूले की, तो ये टेन का उल्टा होता है। तो आइए देख लेते हैं टेन का फॉर्मूला क्या होता है। टेन का होता है लंब बटे आधार, तो कॉट का हो जाएगा आधार बटे लंब। तो हम यहाँ पे लिखेंगे आधार बटे लंब, इस तरीके से। अब बराबर के नीचे बराबर और चार बटे तीन, ये हो गया। अब इस हिसाब से हम चित्र बनाएंगे और यहाँ पर ध्यान रखना है कि ए जो है वो थीटा की तरह काम करेगा। यदि यहाँ पर इस चित्र से हम समझें तो आधार चार हमें लिखना है और लंब तीन, लेकिन इस चित्र में कौन आधार है और कौन लंब है ये ए डिसाइड करेगा। ए थीटा की तरह काम करेगा। तो यहाँ पर यदि हम ए बना लेते हैं तो ये थीटा बन जाएगा और बाकी बी और सी हम कहीं भी दे सकते हैं। तो हमने बी यहाँ पे दे दिया और सी यहाँ पे दे दिया। चलिए अब यदि बात करें तो समकोण यहाँ पे बनेगा, थीटा यहाँ है तो लंब यहाँ बनेगा और लंब कितना है तीन, तो हमने यहाँ पर तीन लिख लिया और आधार अब यही होगा और आधार कितना दिया गया है चार, तो ये आधार हो जाएगा। अब हमें कर्ण ज्ञात करना है तो हम पाइथागोरस प्रमेय लगा देते हैं। तो हम लिखेंगे समकोण त्रिभुज एबीसी में पाइथागोरस प्रमेय से, तो होगा कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि हमें क्या दिया गया है और क्या ज्ञात करना है। यहाँ पर हमें लंब और आधार दिया गया है और कर्ण हमें ज्ञात करना है। तो कर्ण एसी है, इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे एसी वर्ग बराबर के नीचे बराबर, लंब है तीन और आधार है चार, तो हम लिखेंगे तीन का वर्ग प्लस चार का वर्ग, इस तरीके से। आगे बढ़ते हैं।
तो ए सी वर्ग बराबर बराबर के नीचे बराबर तीन का वर्ग यानी तीन गुणित तीन, तो ये हो जाएगा नौ प्लस चार का वर्ग चार गुणित चार यानी सोलह। तो यहाँ पे ए सी वर्ग बराबर सोलह और नौ पच्चीस होते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, तो ए सी बराबर आपको मिलेगा अंडर रूट पच्चीस, तो पच्चीस का वर्गमूल पाँच होता है, इसलिए ए सी बराबर आपको मिल जाएगा पाँच। तो ये देखिए इस तरीके से ए सी का मान आ गया है पाँच। अब हम यहाँ पे चित्र में इसको पाँच लिख सकते हैं। अब क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन में हमें ये इसके बराबर प्रूव करना है। तो सबसे पहले हम एल एच एस ले लेंगे और एल एच एस में हम ये लिखेंगे और देखते हैं इसका आंसर कितना आता है। इसके बाद हम ये लेंगे और देखते हैं इसका आंसर क्या, यदि दोनों का बराबर आता है तो सिद्ध हो जाएगा। तो चलिए हम लिखेंगे सबसे पहले कि वन माइनस टेन वर्ग ए बटे वन प्लस टेन वर्ग ए। तो उसके पहले हमने ये लिख लिया है कि हमें सिद्ध क्या करना है, ये इसके बराबर। अब हम एल एच एस ले लेते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एल एच एस लेने पर, चलिए एल एच एस है वन माइनस टेन वर्ग ए बटे वन प्लस टेन वर्ग ए। हमने ये एल एच एस ले लिया। अब यहाँ पे हमें टेन का फॉर्मूला देखना है, तो वन माइनस देख लेते हैं टेन का फॉर्मूला कितना है इस चित्र से। तो टेन होता है लंब बटे आधार, आप लोग अब जानने लगे हैं। अगर हम यहाँ पर एल ए एल बटे के के ए लिखें तो लंब बटे आधार किसका फॉर्मूला होता है, टेन का। तो तीन बटे चार ये हो जाएगा टेन। तो हम लिखेंगे तीन बटे चार का वर्ग, और वैसे ही यहाँ पे नीचे आ जाएगा वन प्लस टेन वर्ग यानी कि तीन बटे चार का वर्ग। और चूंकि टेन ए बराबर तीन बटे चार है, ये आपको बता देना है और आप लिख सकते हैं चित्र से, ये हो गया। चलिए अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो बराबर के नीचे लगाएंगे बराबर वन माइनस तीन बटे चार का वर्ग है, इसको रफ में समझते हैं। तीन बटे चार गुणित तीन बटे चार वर्ग है, इसलिए ऊपर ऊपर का गुणा और नीचे नीचे का, तो का नौ और चार चौके सोलह, तो हो जाएगा नौ बटे सोलह। तो हम यहाँ पे लिखेंगे नौ बटे सोलह और फिर इसके बाद बटे लगा है तो बटे खींच लेते हैं। फिर वन प्लस तीन बटे चार का भी किया है, नौ बटे सोलह ही आता है। चलिए अब हम एलसीएम ले लेते हैं और एलसीएम लेने का तरीका आप जानते हैं। सोलह का गुणा एक में होगा और बटे सोलह ज्यों का त्यों। इसी तरीके से यहाँ भी सोलह का गुणा एक में होगा और बटे सोलह ज्यों की त्यों, जो कि बाद में कट जाते हैं। सोलह एकम सोलह माइनस नौ और बटे सोलह।
इसके बाद बटे सोलह एकम सोलह प्लस नौ, सोलह प्लस नौ और बटे सोलह। इस तरीके से आप देख सकते हैं सोलह का गुणा एक में किया, सोलह एकम सोलह माइनस नौ बटे सोलह। यहाँ पे देखिए सोलह एकम सोलह प्लस नौ बटे सोलह, इस तरीके से आपको कर देना है। चलिए अब हम घटा देते हैं, सोलह में से नौ जाएंगे तो कितने बचेंगे आपको ये बताना है, तो बचेंगे सात और बटे सोलह ज्यों के त्यों ये वाले, और बटे सोलह और नौ कितने होंगे तो ये आएगा आंसर पच्चीस और बटे सोलह ज्यों के त्यों, ये बटे के बटे में है इसलिए हम ऊपर की संख्या सात बटे सोलह ज्यों के त्यों लिख देते हैं, और ये लिखा है बटे के बटे में तो ये पलट जाएगा तो हो जाएगा सोलह बटे पच्चीस। यहाँ पे सोलह और सोलह कैंसिल, तो आंसर आ जाएगा सात बटे पच्चीस। ये आया है एक आंसर एल एच एस का, तो एल एच एस का आंसर आया है सात बटे पच्चीस। अब हम चेक कर लेते हैं जो हमें आर एच एस दिया है वो कितना है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे आर एच एस लेने पर, हम इसको थोड़ा सा सर्किल में कर देते हैं ताकि ये हमें समझ में आए, और आपको ये एग्जाम में सर्किल नहीं बनाना है, आपको ये डायरेक्ट लिखे रहना देना इसी तरीके से। आर एच एस लेने पर, आर एच एस लेने पर तो आर एच एस जो दिया गया है उसको लिख लेते हैं, कॉस वर्ग ए माइनस साइन वर्ग ए, इस तरीके से। तो कॉस का मान कितना होता है और साइन का चित्र रख लेते हैं। तो यहाँ पर ये साइन का है और ये कॉस का है। कॉस का फॉर्मूला होता है आधार बटे कर्ण। यहाँ पर आधार कितना है ये देख लेते हैं, आधार चार है और कर्ण पाँच है, तो हम लिखेंगे चार बटे पाँच का वर्ग माइनस साइन वर्ग ए है। साइन होता है लंब बटे कर्ण, तो लंब कितना है यहाँ पर तीन और कर्ण है पाँच, तो यहाँ पे हम लिखेंगे तीन बटे पाँच का वर्ग, इस तरीके से। चलिए अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो चार बटे पाँच का वर्ग है इसलिए हम इसको रफ में देख लेते हैं कि क्या आएगा। तो चार बटे पाँच गुणित चार बटे पाँच इस तरीके से लिखना है, ऊपर ऊपर का गुणा नीचे नीचे का, तो चार चौके सोलह और पचम पच्चीस, तो आपको मिलेगा सोलह बटे पच्चीस यहाँ पे माइनस, यहाँ पे आएगा तीन का नौ और पचम पच्चीस, तो ये आएगा इस तरीके से। अब हम एलसीएम ले लेंगे तो आएगा एलसीएम पच्चीस पच्चीस दोनों तरफ है तो ये पच्चीस आ जाएगा, और ऊपर की संख्या ज्यों की त्यों आ जाएगी क्योंकि ये समान है, पच्चीस एकम पच्चीस, एक, एक बार भाग गया, एक का गुणा सोलह में करेंगे तो सोलह आएगा, माइनस पच्चीस एकम पच्चीस फिर एक बार चला गया, एक का गुणा नौ में करोगे तो नौ ही आएगा, तो सोलह माइनस नौ आपको मिलेगा सात और बटे पच्चीस ज्यों का त्यों, तो ये आ गया सात बटे पच्चीस। और इस तरीके से हमने इसको सॉल्व किया है। तो सात बटे पच्चीस एल एच एस भी आया था और सात बटे पच्चीस आर एच एस भी आया है। तो आप देख सकते हैं कि एल एच एस इस तरीके से आप यहाँ पे हमने किया था सात बटे पच्चीस और ये देखिए आर एच एस भी सात बटे पच्चीस। तो हम लिख सकते हैं कि यहाँ पर एल एच एस जो है वो आर एच एस के बराबर है और प्रूव्ड हुआ, यानी कि सिद्ध हो गया है इस तरीके से। Thank you.